जैसे जैसे इंडिया में ओनलाइन क्लासिस बढ़ती जा रही है वैसे वैसे टैप का जमाना वापिस आता जा रहा है वहीं शाओमी ने अपना मी पैड 5 प्रो इंटर्डूस कर दिया है तो क्या ये टैबलेट सैंसंग एंड एपल से भी बेटर है और इसका प्राइस क्या होगा जानेंगे इस वीडियो में हालो गाइस अगर आप भी टैबलेट लेने का सोच रहे हैं और आपका बजट थोड़ा टाइट है तो थोड़ा रुख जाएए क्योंकि शाओमी आपके लिए लेकर आया है एक दम धमाकेदार फीचर लोड़िट टैबलेट तो फटाफट से इसकी अन्बोक्सिंग देखत और इसके अंदर आपको मिलता है एक टैब और उसी के नीचे आपको मिलेगा एक पाउच जिसमें आपको डोंगल मिलेगा और उसके बाद आपको मिलती है सिम एजएक्टर पिन और क्विक स्टार्ट गाइड एक बात तो है शाओमी ने इसका डिजाइन गुड़ इस मैगनेट से ही पता चलता है कि शाओमी इसमें आपको पैन भी देगा और उपर आपको पावर बटन मिलेगा विद फिंगर प्रिंट सेंसर और लेफ साइड में आपको सिम कार्ट लोड मिलता है और इसकी एक खास बात यह कि शाओमी ने इस टैब को 5G रेड़ी रख है लेकिन एक खराब बात यह भी है कि शाओमी इसके साथ चार्जर और केबल बिलकुल भी ने देती उसे आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा 67W का फास चार्जर आता है इसका विद USB-C टाइप केबल और इसका डिजाइन एपल के टैब से काफी ज़्यादा इंस्पायड है तबी तो यह टैब दिखने में इतना अट्रेक्टिव लगता है और इसकी एक बात जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी इसकी 11 इंच की IPS LCD 2 के डिस्पले जिसकी डेलाइट प्रफोर्मेंस काफी ज़्यादा इंप्रेसिव है यानि के दिन में भी आप इस टैब का यूस बहुत अराम से कर पाएंगे और एक बात हो रहा है इतनी बिग डिस्पले में मुवी एक्सपीडियन्स बहुत ही मज़ेदार होने वाला है बैक में डूल कैमरा सेटप मिलता है 13 में आप इक्सल में और 5 में आप इक्सल का डेप सेंसर के साथ जो की ब्यूटिफुल पोट्रेट फोटोस लेने में आपके बहुत काम आएगा एंड फ्रंट में आपको 8 में पिक्सल का सेलफी कैमरा मिलता है अब में बात करते है इसके पर्फोर्मेंस की स्नैप ड्रेगन 870 प्रोसेसर मिलता है इसमें आपको और इसका 67 वाट का फास्ट चार्जर इसको 67 मिन्ट में ही फुल चार्ज कर देगा बट इसकी एक नेगटिव बात इसमें आप वोई स्कोलिंग नहीं कर सकते बट वट्सेब और फेस्टूग में वीडियो कॉल्स आफ फिर भी कर पाएंगे दिसंबर में ये इंडिया में लॉंच हो जाएगा और इसका स्टार्टिंग प्राइस 28,000 है अब आप कहोगे 28,000 हो एक बिग अमाउंट है बट इसकी परफोर्मेंस को देखते हुए इसके टक्कर के सिरफ एपल और सैमसंग के ही बचे हैं लिनोवो और बाकी कंपनी काफी पीछे छोड़ दिये शाओमी ने और शाओमी मी पैड 5 प्रो आपके लिए बहुत अच्छी चोईस हो सकता है तो मुझे कमेंट करके अपने स्वाल इस टैबलेट के बारे में जुरूर बताएं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब के बना बिल्कुल ने जानना मिलेंगे नेक्स वीडियो में लाव व्यू ओल